यह हमारे शरीर के अंदर इन्फ्लेमेशन होने से बचाता है, यानी कि सूजन कम करता है, हमारे शरीर के अंदर इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, जिससे हमारे शरीर की बैक्टीरिया वायरसेस से लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है और हमारे शरीर के अंदर कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होने से बचाता है जिसमें खून को जमने से भी रोकता है, यानी कि अगर किसी का ब्लड क्लॉट्स होने के चांसेस होते हैं उसे भी कम करने में मदद करता है और कैटरेक्ट जैसी कई बीमारियों को दूर रखने में मदद करता है। जब शरीर के अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा कम हो जाती है और इसे सेवन करने से आपके शरीर के अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स की मात्रा बढ़ जाती है, शरीर के अंदर विटामिन सी को इंप्रूव करता है, जिससे कई सारे ऐसे बेनिफिट्स होते हैं जो हमारे शरीर के अंदर आपको मिल सकते हैं।
तो हाय एवरीवन
मेरा नाम डॉक्टर लोकेंद्र है। आज के इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा किस तरीके से आप अंगूर का सेवन कर सेवन करने से कई ऐसे बड़े फायदे और कई ऐसी बड़ी बीमारियों से आपको बचाया जा सकता है जो फ्यूचर में आपको कभी नहीं होंगी।
और अंगूर सकते हैं
तो चलिए शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो को बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आप चाहते हैं आप, आपकी हेल्थ फिट रहे, आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोज आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। तो सबसे पहले अगर हम फ्रेंड्स बात करें इसका क्या बेनिफिट होता है और अगर हम बात करें कि इसे कब सेवन करना चाहिए, कौन-कौन इसे सेवन कर सकते हैं, बहुत सारी ऐसी कंफ्यूजन्स, बहुत सारे ऐसे सवालों के जवाब इस वीडियो में हम जानेंगे और समझेंगे किस तरीके से आप इसका फायदा उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले के बारे में बात करें, इसके अंदर एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है, यानी इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज हैं, इसके अंदर ऐसे गुण हैं जो आपके शरीर के अंदर सूजन को कम करने में मदद करती है। यानी कि अगर किसी वजह से शरीर के अंदर सूजन आती है, शरीर के अंदर इन्फ्लेमेशन हो रहा है, उस कंडीशन को कम करने में ये मदद। अंगूर का दूसरा फायदा होता है फ्रेंड्स, ये आपके शरीर के अंदर क्लॉट्स नहीं होने देता है, यानी कि अगर खून रक्त जमने के चांसेस होते हैं उसे कम करने में मदद करता है, यानी क्लॉट के रिस्क को कम कर देता है, क्योंकि इसके अंदर कई सारी ऐसी प्रॉपर्टीज हैं और ये स्पेशली एंटी प्लेटलेट्स प्रॉपर्टी का होता है, यानी कि अगर शरीर के अंदर क्लॉट्स जम रहा है और प्लेटलेट्स ज़्यादा होने की वजह से कई बार क्लॉट्स जमने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो ये एंटी प्लेटलेट्स है, यानी कि प्लेटलेट्स को इम्पैक्ट करके आपके क्लॉट्स को जमने से रोकता।
करता है दोस्तों है।
तीसरा इसका सबसे बड़ा फायदा होता है गट हेल्थ में, यानी कि जो आपके गट हेल्थ है उसमें gut good bacteria bad bacteria होते हैं। अगर आपके गट हेल्थ के अंदर बैड बैक्टीरियाज की मात्रा बढ़ जाती है तो आपको कई सारी प्रॉब्लम्स पेट से संबंधित होना स्टार्ट हो जाती हैं। जबकि अगर अंगूर का सेवन आप रेगुलर बेसिस पर करते हैं तो आपके शरीर के अंगूर के अंदर स्पेशली गट हेल्थ के अंदर अच्छे बैक्टीरिया यानी गुड बैक्टीरिया की ग्रोथ अच्छी होती है, ज़्यादा हो जाते हैं, जिससे कि आपके शरीर के अंदर होने वाली बीमारियां और स्पेशली पेट की वजह से होने वाली बीमारियों से बचाया जा सकता है। गुड पेट बैक्टीरिया होते हैं वो हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारे आंतों के लिए, इंटेस्टाइन के लिए, गट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तीसरा फायदा होता है ये कैटरेक्ट से बचाता है, यानी कि जिनको मोतियाबिंद जैसी प्रॉब्लम्स होती है, जिनको मोतियाबिंद होने के रिस्क होते हैं, ऐसी प्रॉब्लम्स को भी अंगूर का सेवन करने से दूर किया जा सकता है। तो आपको अंगूर का सेवन जरूर करना चाहिए। पांचवा फायदा होता है इसके अंदर कई सारे फ्लेवेनॉइड्स होते हैं, कई सारे इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं, आपकी नर्वस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं। अगर आपका नर्वस सिस्टम स्ट्रॉन्ग रहता है तो हाथ पैरों में सुन्नपन आना, हाथ पैर कमजोर होना, हाथ पैर कांपना, आपकी जो याददाश्त है वो कमजोर होना, इस तरह की कई सारी बीमारियों से बचाया जा सकता है। यानी कि नर्वस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और अंगूर के अंदर ऐसे गुण पाए जाते हैं, ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जो आपके नर्वस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने में मदद करते हैं। दोस्तों छठवां फायदा होता है ये मेटाबॉलिक सिंड्रोम से बचाता है, यानी कि अगर किसी का डायबिटीज हो रहा है, किसी को डायबिटीज बढ़ रहा है, किसी का पेट बढ़ रहा है, किसी को फैट बढ़ रहा है, ये सभी ऐसे सिम्टम्स होते हैं जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम की तरफ इशारा करते हैं। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है या होने के चांसेस होते हैं और जो लोग अंगूर का सेवन रेगुलर बेसिस पर करते हैं उनको ऐसी प्रॉब्लम्स का सामना नहीं करना पड़ता है, यानी कि मेटाबॉलिक सिंड्रोम से भी ये बचाता है। कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसमें हार्ट रिस्क हो जाते हैं, जिसमें कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाते हैं, ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाते हैं, जिनमें एलडीएल बढ़ जाता है। एलडीएल जिसे हम बैड कोलेस्ट्रॉल के नाम से भी जानते हैं, जब वो बढ़ता है तो ऐसी स्थिति में आपके शरीर के अंदर कई सारी प्रॉब्लम्स बढ़ती हैं और एक साथ मल्टीपल कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, मल्टीपल बीमारियां होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर आप अंगूर का सेवन करते हैं तो ये बीमारियों से आप बच सकते हैं। दोस्तों इसका फायदा होता है इसके अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं और इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में ऐसी कई सारी चीजें पाई जाती हैं जो आपकी स्किन के लिए, आपकी हेयर्स के लिए, आपकी ऑल ओवर बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट का काम होता है शरीर के अंदर फ्री रेडिकल्स को हटाना। अगर शरीर के अंदर फ्री रेडिकल्स बार-बार घूमते रहेंगे या बनते रहेंगे तो आपके शरीर के अंदर ये कुछ ना कुछ हानिकारक पदार्थ छोड़ते रहेंगे, कुछ ना कुछ हानिकारक, कुछ ना कुछ हानि आपके शरीर को पहुंचाते हैं, कुछ ना कुछ आपके सेल्स को डैमेज करने में ये बहुत ही बड़ी भूमिका निभाते हैं। तो फ्री रेडिकल्स को हटाने के लिए आपको एंटीऑक्सीडेंट्स लेना होता है और एंटीऑक्सीडेंट्स इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। तो आप अंगूर का सेवन करते हैं तो आपके शरीर से फ्री रेडिकल्स भी हटाए जा सकते हैं। आठवां फायदा होता है इसके अंदर कई सारी ऐसी विटामिन पाई जाती है, स्पेशली विटामिन सी पाया जाता है, इसके अंदर सॉल्युबल फाइबर की मात्रा पाई जाती है, इसके अंदर पोटेशियम पाया जाता है, इसके अंदर विटामिन के भी पाया जाता है जो आपके शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। शी आपके बालों के लिए, आपकी स्किन के लिए, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। और वहीं अगर पोटेशियम की बात करें तो पोटेशियम आपके ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने में मदद करता है। विटामिन के भी इसके अंदर पाया जाता है जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और सॉल्युबल फाइबर भी इसके अंदर पाया जाता है जो आपकी गट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही साथ सॉल्युबल फाइबर अगर आप ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो आपके शरीर के अंदर गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ते हैं, साथ ही साथ एलडीएल कम हो जाता है, यानी कि बैड कोलेस्ट्रॉल भी कम किया जा सकता है। सो फ्रेंड्स, ओवरऑल अगर देखा जाए इसके कई सारे बेनिफिट हैं। अंगूर सेवन आपको ज़रूर करना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि अंगूर को कब सेवन करना चाहिए, कितनी मात्रा में सेवन करना चाहिए, ये बहुत ही बड़ा और पॉपुलर एक ऐसा क्वेश्चन है जो आप सभी के साथ में, आपके सभी के दिमाग में बनता होगा। अगर हम बात करें कि अंगूर कब सेवन करना चाहिए, इसका कोई टाइम नहीं है। स्पेशली इवनिंग के टाइम पर आप अवॉइड करें। आप दोपहर में, सुबह कभी भी इसे सेवन कर सकते हैं। कोशिश करें कि इवनिंग के टाइम पर आप इसे सेवन नहीं करें। खाना खाने से आधा एक घंटे पहले खा सकते हैं या फिर आधा एक घंटे बाद खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर हम बात करें डायबिटीज के मरीज खाएं या नहीं खाएं, देखिए जिनका ब्लड शुगर ज्यादा है उन लोगों को अंगूर का सेवन नहीं करना चाहिए, उनको अवॉइड करना चाहिए। दोस्तों, अगर हम बात करें कि इसे लेने से कोई और प्रॉब्लम्स तो नहीं होगी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि डायबिटीज जिनको है उनका शुगर बढ़ सकता है, इसलिए डायबिटीज वाले मरीजों को इसका सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। डायबिटीज वाले मरीज बिल्कुल भी सेवन नहीं करें या फिर अपने डॉक्टर से जहां से उनकी मेडिसिन चल रही है वहां से कंसल्ट करें, उसके बाद ही कोई किसी भी चीज के सेवन करें। के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इस वीडियो से आपने बहुत सारी ऐसी जानकारी सीखी होगी जो आप सभी के लिए डेली रूटीन की लाइफ में बहुत ज्यादा काम आएगी। मुझे आशा है वीडियो आप सभी के लिए बहुत पसंद आया होगा, बहुत इंफॉर्मेटिव होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें, क्योंकि इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके फ्रेंड्स के लिए, आपके कलीग्स के लिए, आपकी फैमिली मेंबर्स के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है। So please share to others. मैं फिर मिलता हूं इसी तरह की किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, खुश रहिए, मस्त रहिए। वीडियो।